अरे बाई, दुनिया में सब से गरीबाद में वो होता है जिसका बुड़ा पे में हम सफर उजड़ जाए सई बात है बाई, आज हमारे ताउजी भी वो गरीबाद में हो गए बचों को सक्षिज करने के चकर में पूरी जवानी गुजार दी बच्चे अलग अलग सेट होगे, यह दोनों अपना यहां टाइम पास कर रहे थे और बगवान ने देखो समय का भी बटवारा कर दिया अलो, अरे बाई, आदी गंटे बाद में बात करता हूँ, अभी अन्तिन संस्कार में आया हूँ, ठीक है ना? अभी इतना टाइम को लगा रहे हो, बोड़ी अकड़ जाएगी, भाई कितना टाइम लगेगा दाग में, अब क्या बताए अंकल जी, ताओ जी के बच्चों का इंतजार कर रहे हैं, वो आ जाते तो माताराम के अंतिम दर्सन कर लेते, उनके हाथ भी लग जाते, जिन्दा खताः है ठीक अंगरी लोजी, आगए तागे हैं मेरे बेटे को बुला तो… मेरे बेटे को बुला दो, उसे मिलना है, एक बार उसको देख लेती। पर तेरे को भी टाइम नहीं मिला। और आशे करते नहीं बुजर गया। ठापा, काम में इतना यड़ट गया था। शोटी नहीं मिली। बच्चों को नहीं लाए, वो भी दादी मा के दासल कर लेते, मैं भी उनको देख लेता। पापा, बच्चों की अद्जाम चल रही है, इसलिए बच्चों को नहीं ला पाया, उनकी भी पढ़ाई कराब होती, उनको भी तो अगे सक्सेज करना है पापा। सही बात है बेटा, एक बाप की तो उमर गुजर जाती है बच्चों को सक्सेज करने के लिए, पगवान से यह दुआ है कि तेरे बच्चे तेरे सी विजदा सक्सेज हो, पापा अब की देरी कर रहे हो, ये काम निप्टा हो जल्दी, मेरे को सुबह निकलना है, मेरी मीटिंग सही बात है बेटा, मिटिंग में नहीं जाओगे तो तुम्हारा लाकों का नुक्सान हो जाएगा, तो दिख्कत ही है कि तेरा बड़ा भाई आ जाता, तेरी मा की इच्छा थी कि दोनों बेटों के हाथ लग जाए मेरे, बस उसी का इंतजार है, वो नहीं आया, पापा, इसलिए बया ने मेर को बोला, मम्मी की टाइम तू चला जा, पापा की टाइम में मा चला जाओगा, इसलिए मम्मी के टाइम पे मा आ गया, चलो अब जल्दी शेयन इप्ता लेते हैं, उसके जाने से ज्यादा तेरे आने का कम है, तेरी मिटिंग खराब हो रही है, बड़े पर एक बात याद रखना, बच्छों को इतना सक्षेज भी मत करना, कि वो अपने माबाप के अंतिम संस्कार पे आये, तो आसान जता है, तुम्हारी तरह, और एक काम और करना बिटा, अब यहां के अंतिम संस्कार करके वापस तु बड़े भाई के पास में जाये ना, तो उनका बिंतिम संस्कार करके आगा, आस तक समझ में नए है बेटा मेरे, कि एक बाप अपने बेटों को इसलिए सक्सेज करता है, कि वो उसको छोड़के चले जाएं, वो अपने बच्छों को सक्सेज में लग जाएं, माँ भाप भी लगते रहें, कि बेटा हैगा, बेटा ह एक सवाल आप से, क्या यही कामियाबी है, हजारों मुश्किले सहकर मातापिता अपने बच्चों को कामियाब करते हैं, एक दिन वही कामियाब बच्चे, अपने मातापिता को भुढ़पे में तनहाथ छोड़कर चले जाते हैं, क्या यह सही है?